Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, काफ़ी लोगों के डाउट आ रहे थे कि Groww में हम लोग फॉरेक्स trading नहीं कर पा रहे। ओके, तो इसी टॉपिक से रिलेटेड मैं आपको इस वीडियो में जितने भी आपके डाउट्स रहेंगे वो मैं क्लियर करूंगा। Okay, so first of all, अगर आप trading करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो आप हमारा ये WhatsApp चैनल ज़रूर से फॉलो करिएगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, अब हम सिंपल Groww ऐप को ओपन करेंगे, then आपको इस टाइप का इंटरफेस शो करेगा। अब हम सर्च बार में जाते हैं और यहाँ पे आप लोग stocks, F N O, M F, E T F का ऑप्शन आपको मिलता है। अगर हम यहाँ पे फॉरेक्स में trading करना चाहते हैं, like U S D, I N R हमने सर्च किया यहाँ पे, तो हमें कुछ भी ऑप्शन नहीं मिलता। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे how can apply right shares using stocks में अगर मैं सर्च करता हूँ तो नहीं मिला। अगर मैं सोचूँ यहाँ पे एप्पल का शेयर मैं बाई करना चाहता हूँ तो एप्पल का भी ऑप्शन नहीं मिलता। टेस्ला की बात करूँ तो टेस्ला का भी ऑप्शन नहीं मिलता। ठीक है, because Groww जो एप्लीकेशन है वो सिर्फ आपको अगर trading करना है या फिर इन्वेस्टमेंट करना है तो आप एन एस ई के स्टॉक में और बी एस ई के स्टॉक में ही कर सकते, बाकी आप लोग फॉरेन स्टॉक में नहीं कर सकते। उसका मैं आपको रीज़न बता देता हूँ, क्योंकि फॉरेक्स trading इंडिया में अभी ऑथोराइज नहीं है, जिसकी वजह से आप लोग Groww Me Forex Trading Nahi Kar Sakte। अगर आपको डाउट है तो आप जो है कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं। ये नंबर आपको प्रोवाइड मैं कर देता हूँ, स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा होगा, इस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से। आपको खुद ब खुद इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि फॉरेक्स trading आपको Groww में नहीं मिलती। तो जब से आप लोग अगर ये सोच रहे थे कि आप फॉरेक्स trading नहीं कर पा रहे, तो ये फीचर आपको Groww अवेलेबल नहीं कराता। ओके, अगर आपको फॉरेक्स trading करना है तो इसके लिए आपको काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर मिलेंगे, जैसे कि काफ़ी सारे ब्रोकर मिल जाएंगे, जैसे कि आपका एक्सनेस हो गया एंड सेमको हो गया एंड एक्स्ट्रा, काफ़ी सारे मतलब दूसरे भी ऐसे प्लेटफॉर्म है, जैसे कि बाइनेंस हो गया आपका, डेल्टा एक्सचेंज हो गया आपका। तो ये जो है ये लोग प्रोवाइड करते हैं, ये ब्रोकर आपको प्रोवाइड करते हैं फॉरेक्स trading. ठीक है, दूसरे आपको Groww वगैरह में ये फीचर नहीं मिलता अभी फ़िलहाल। ओके, सो I hope आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।